दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा के चुनाव परिणाम आने के बाद में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों अपने अपने अलग अलग अंदाज में हैं। भारतीय जनता पार्टी के अंदर जहां उत्साह है, खुशी है, उत्सव का माहौल है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी के अंदर हाहाकार मचा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के नेता खासकर मुख्यमंत्री, कार्यकारी मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली दिल्ली दरबार के अंदर हैं। दिल्ली में जाकर के नायब सिंह सैनी ने प्रधानमंत्री से मुलाकात की, राष्ट्रपति से मिले, द्रौपदी मुर्मू जी के पास भी गए, मोदी जी के पास में गए, देश के गृह मंत्री अमित शाह के पास गए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के पास गए, हरियाणा प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान जी के पास गए, हरियाणा के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं और पावर मिनिस्टर हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के मनोहर लाल खट्टर, उनके पास गए। इनके साथ साथ विप्लव कुमार देव और सुरेंद्र नागर सहित तमाम जितने भी बड़े नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनसे मुलाकात करके बधाई दे रहे हैं, लड्डू खिलाए जा रहे हैं और साथ साथ अगली सरकार की जो शपथ ग्रहण होनी है उसकी तैयारियां शुरू हैं। दूसरी तरफ आज कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं ने मल्लिकार्जुन खड़गे के निवास पर बैठक की। मल्लिकार्जुन खड़गे के निवास पर rahul gandhi भी थे, केसी वेणुगोपाल भी थे। वहां बुलाया गया था चौधरी उदयभान को, bhupinder singh hooda को और इनके साथ बुलाया गया था दीपक बाबरिया को। दीपक बाबरिया हरियाणा के प्रभारी, हरियाणा कांग्रेस के चुनाव के प्रभारी भी और हरियाणा कांग्रेस के प्रभारी भी। चौधरी उदयभान हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष और चौधरी bhupinder singh hooda हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और हरियाणा के स्वघोषित मुख्यमंत्री अगर कांग्रेस सरकार आ रही थी तो, तो तमाम नेताओं को बुलाया गया। और इससे पहले आप कल का इंसिडेंट देखें तो कल कांग्रेस पार्टी के यही बड़े नेता मिले थे चुनाव आयोग से और चुनाव आयोग से जाकर के शिकायत की थी। कांग्रेस के अंदर मैंने आपसे कहा कि हाहाकार है। हाहाकार की स्थिति इसलिए है कि kumari selja के आप बयान देखें, kumari selja कह रही है कि जिस प्रकार से अंडर एस्टिमेट किया गया अन्य नेताओं को, इसकी वजह से परिणाम आए। शमशेर गोगी की बात सुनिए। शमशेर गोगी कह रहे हैं जो असंध से कैंडिडेट थे, जो लगभग ढाई हजार वोट से चुनाव हार गए, शमशेर गोगी कह रहे हैं कि bhupinder singh hooda वहां सभा में तो आए लेकिन मेरा नाम तक नहीं लिया।
तो bhupinder singh hooda तो आए थे आपका प्रचार करने के लिए rahul gandhi के साथ।
उन्होंने तो मेरा नाम ही नहीं लिया स्टेज से। मैंने ही रैली करी, सारा इंतजाम किया, और जब वो बोले उनका भाषण देख लो आप, एक बार नाम भी नहीं लिया मेरा।
वो नहीं चाहते थे कि आप जीते।
यही, यही प्रचार लोगों में हुआ है, हुड्डा साहब ने उनका नाम नहीं लिया।
अब क्या चाहते थे वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन उन्होंने मेरा नाम नहीं लिया।
इसके बाद आप चलें तो परविंदर परी की बात कीजिए, अम्बाला कैंट से कैंडिडेट, वो कह रहे हैं कि बापू बेटे ने यानी कि भूपेंद्र दीपेंद्र की जोड़ी ने चुनाव हरवा दिया। अगर अगली बात करें तो फिर कांग्रेस के कुरुक्षेत्र के जिलाध्यक्ष कह रहे हैं, रणदीप सिंह सुरजेवाला दबी जवान में कह रहे हैं। तमाम नेताओं के आप बयान देख सकते हैं। कांग्रेस के अंदर जहां आंतरिक फूट की बात सामने आ रही है, कांग्रेस के अंदर एक बात आ रही है कि कांग्रेस के नेताओं ने बाकी सभी नेताओं को, यानी कि खासकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा और चौधरी उदयभान ने बाकी तमाम नेताओं को साइडलाइन कर दिया था। अगर दूसरी तरफ बात आ जाती है तो फिर बात ये चलती है कि bhupinder hooda और deepender hooda गुट को लेकर के भी, यानी कि जो एक बापू बेटा है, पिता पुत्र का जो ग्रुप है, उसको लेकर भी कई बातें हैं। अगर आगे बात चलती है तो फिर कांग्रेस के कैंडिडेट्स की बात आती है। जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे उनमें से कई प्रत्याशियों पर बात आ रही है कि वो अपने आसपास की विधानसभाओं के अंदर कांग्रेस कैंडिडेट की मदद करने के बजाय उनका विरोध कर रहे थे, दूसरे कैंडिडेट्स की मदद कर रहे थे। ये बहुत बड़ी बातें हैं, ये बहुत बड़ी बातें हैं और जिस सबको लेकर के कांग्रेस के अंदर हाहाकार है। मैं आपको बताता चलूं, कई उदाहरण आपको दिए जा सकते हैं। अगर आप उदाहरण लें पलवल जिले का, तो यहां पर चौधरी उदयभान इलेक्शन लड़ रहे थे, कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष। यहां पर चौधरी हर्ष कुमार को पार्टी में ज्वाइन करवाया गया। अगर उनको आपके पास देने के लिए सम्मान वाली चीज नहीं थी, टिकट नहीं थी या आप एडजस्ट नहीं कर सकते थे, तो फिर ज्वाइन क्यों कराया गया? और उसके बाद में जब वो छोड़ करके जाने लगे या वो विरोध कर रहे थे तो उनकी पार्टी से निष्कासन की प्रक्रिया हुई और उसके बाद में उनको एक मौका मिल गया। आप मान लें कि चौधरी उदयभान की हार के अंदर चौधरी हर्ष कुमार एक बड़ा फैक्टर बने हथीन के अंदर। अगर आप आगे चलें तो बल्लभगढ़ विधानसभा में शारदा राठौर का टिकट कटा, उनकी जगह पराग शर्मा को टिकट मिला। शारदा राठौर तो मुकाबला कर गई, शारदा राठौर तो मुकाबला कर गई, लेकिन बल्लभगढ़ में कांग्रेस की स्थिति खराब हो गई। ऐसा ही कुछ तिगांव के अंदर हुआ। अगर आगे चलें तो आगे आप चल करके कई विधानसभा क्षेत्र देख सकते हैं। इससे साथ साथ आप देखें तो deepender hooda का अपना लोकसभा क्षेत्र, वहां की बहादुरगढ़ विधानसभा सीट, राजेंद्र जून वहां के निवर्तमान विधायक थे। 2019 में, 2019 से 24 के चुनाव में राजेंद्र जून चुनाव जीते थे। 2019 के विधानसभा चुनाव के अंदर वहां के जो लोग बताते हैं, राजेश जून जो अब वहां के निर्दलीय विधायक बन गए, राजेश जून उस चुनाव के अंदर बतौर कैंडिडेट मैदान में थे। बताते हैं कि deepender hooda और भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने उनको मनाया, राजेश जून को, और उनके साथ करार किया, उनसे प्रॉमिस किया कि अगली बार आपको। हुआ क्या, राजेश जून कांग्रेस में थे, उनको टिकट दिया नहीं, राजेश जून चुनाव मैदान में आ गए, कांग्रेस कैंडिडेट राजेंद्र जून तीसरे स्थान पर पहुंच गए और इधर राजेश जून चुनाव जीत गए। ये कांग्रेस की अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स थी।
कांग्रेस के लोग बताते हैं, जो कांग्रेस की इंटरनल राजनीति पर नजर रखते हैं, मेरी कई लोगों से बात हो रही थी। इवन गुटबाजी और इन सबको छोड़ करके अगर देखें तो जो अति उत्साह था और उसके बाद में जो आपसी जो सहमति नहीं थी, आपसी सहमति का आप यूं मान सकते हैं कि कई ऐसे नेता पार्टी में शामिल करवाए गए जिनको दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने शामिल करवाया। राजनीति से जुड़े लोग तो यहां तक कहते हैं कि deepender hooda और bhupinder hooda के बीच भी मतभेद थे। हालांकि ये मतभेद आप नहीं मान सकते, इस बात को पिता पुत्र में मतभेद की बात को माना भी नहीं जा सकता। लेकिन वो मतभेद, हम ये नहीं कह रहे कि उनके बीच ऐसे मतभेद थे कि दोनों एक दूसरे के खिलाफ डिसीजन दे रहे थे, लेकिन ये जरूर था कि जो लोग भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ नहीं जा पा रहे थे वो deepender hooda के साथ जा रहे थे। दीपेंद्र सिंह हुड्डा उनको पार्टी में ज्वाइन करवा रहे थे, बिना किसी बात के वो पार्टी में उनकी ज्वाइनिंग हो रही थी, बाद में वो चुनाव मैदान में उतर रहे थे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर। जब पार्टी से बगावत का ये दौर चलता है तो फिर कार्यकर्ताओं का विश्वास टूटता है। अगर आप गुरुग्राम विधानसभा की बात देख लें तो गुरुग्राम विधानसभा में मोहित ग्रोवर को टिकट दिया गया कांग्रेस पार्टी का, और कांग्रेस पार्टी इस बात को लेकर के कह सकती थी कि उन्होंने एक पंजाबी कैंडिडेट यहां बढ़ा दिया, लेकिन मोहित ग्रोवर के पक्ष में वहां पर ना तो bhupinder singh hooda ना deepender hooda, उन्होंने कोई लॉबिंग नहीं की। जाट मतदाताओं के बीच भी उनके लेकर के कोई संदेश नहीं था। जाट मतदाता भी मोहित ग्रोवर से नाराज थे। आप यहां देखें तो सुखबीर कटारिया, कुलदीप कटारिया, ये तमाम बड़े नेता जो कांग्रेस के नेता थे, इन नेताओं तक को ना तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से कोई संदेश था, अगर संदेश था तो फिर वो माने नहीं, और जो कैंडिडेट थे, कैंडिडेट ने तो शायद उनको मनाने तक की कोशिश भी नहीं की। यानी कि जो कांग्रेस की इंटरनल पॉलिटिक्स थी उसने कांग्रेस को इस हाल में पहुंचा दिया कि वो चुनाव के बाद में हारने के बाद कहीं तो ईवीएम पर दोष मढ़ते रहें और कहीं पार्टी के अंदर हाहाकार की स्थिति रहे। अब अगर ईवीएम की बात की जाए, आप देख सकते हैं कि कांग्रेस के नेता, छह नेता कल मिले थे जाकर के चुनाव आयोग से। rahul gandhi का संदेश आ रहा है, rahul gandhi कह रहे हैं कि चुनाव परिणाम आश्चर्यजनक है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान बात कर रहे थे बैटरी के चार्ज होने की 90% और 60% वाली, तो बात तो उनके अपने विधानसभा क्षेत्र की भी होगी, होडल विधानसभा क्षेत्र की, उन्होंने वहां की तो बात नहीं की बैटरी की कोई। मैं आपको एक बात यहां पर दोस्तों और बताना चाहूंगा कि जो चुनाव परिणाम को अगर आप गंभीरता से उनको गहन मंथन करें, उन पर देखें, तो फिर आप पाएंगे उसके अंदर कि कांग्रेस के जो कैंडिडेट हैं, आप 10-12 सीटें छोड़ दें तो कांग्रेस के कैंडिडेट का चुनाव जीतने का जो मार्जिन रहा है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इसी प्रकार भारतीय जनता पार्टी की भी देख लें तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी कई बड़े नाम हैं जो बड़े मार्जिन से जीते हैं, तो कुछ नाम ऐसे भी हैं कि जिनका मार्जिन कम रहा।
अगर ईवीएम पर आरोप लगाए जा रहे हैं तो फिर भव्य बिश्नोई की हार पर क्या कहेंगे? अगर ईवीएम पर आरोप है तो फिर रोहतक में मनीष ग्रोवर की हार पर क्या कहा जाएगा, जहां लंबे समय तक मतगणना चली और उसके बावजूद यहां दोनों स्थानों पर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट चुनाव हारे, दोनों स्थानों पर। इसके अलावा भी कई विधानसभा सीटें ऐसी हैं कि जहां का जो मार्जिन कम या ज्यादा रहा। अगर कहीं ईवीएम में गड़बड़ी की बात आ जाती है, हालांकि आज जो कांग्रेस के समर्थक कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि नायब सिंह सैनी जो मुख्यमंत्री हैं वो कह रहे थे चुनाव परिणाम आने से पहले कि हमने सारे इंतजाम कर लिए, तो ये तो एक प्रकार के बयान हुआ करते हैं जिसके अंदर कि वो तमाम नेता कहते हैं कि हमारी सरकार बनेगी, हमने इंतजाम कर लिए हैं, अगर कहीं कोई कमी रहेगी तो इंडिपेंडेंट साथ में ला लेंगे, सारी बातें हुआ करती हैं। लेकिन इसी बात को लेकर के अगर कांग्रेस के लोग कहें तो फिर उसका जनता के बीच क्या संदेश होगा? मैं आपको वीडियो के समापन पर जाने से पहले आपसे एक बात और करना चाहूंगा दोस्तों। जो मैंने आपको बताया कि कांग्रेस पार्टी के अंदर मैंने ऐसे कई नेता, कई नाम आत्मचिंतन कर सकते हैं, आत्ममंथन कर सकते हैं कांग्रेस के वो तमाम नेता कि जिनके पड़ोस के कैंडिडेट्स को लेकर के उनके अपने क्या विचार थे। और दूसरी तरफ अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता जो आरएसएस के स्वयंसेवक थे, अपने एक एजेंडे के तहत कि किस प्रकार से जो कार्यकर्ताओं का गुस्सा, नाराजगी उसको दूर किया जाए, लगभग एक महीने तक यानी कि चुनाव की पूर्व संध्या तक आरएसएस के कार्यकर्ता अपने कार्य आरएसएस के स्वयंसेवक भाजपा के कार्यकर्ताओं, आरएसएस के स्वयंसेवकों के बीच में थे। एक तरफ वो जो जमीनी स्तर पर तैयारी भारतीय जनता पार्टी के लोग कर रहे थे, तो दूसरी तरफ कांग्रेस के लोगों का अति आत्मविश्वास, संगठन का ना होना, आपसी गुटबाजी और इसके बाद में कैंडिडेट्स का एक दूसरे के विधानसभा क्षेत्र में ये देखना कि कहीं वो तो नहीं जीत रहे। इसके साथ साथ एक बात और जरूर कही जाएगी कि जब कांग्रेस पार्टी का टिकट वितरण हुआ और उसके बाद जो असंतोष की भावना चली, इसके बाद में जो एक बात और चलती थी कि अमुक गुट चाहता है कि कम सीटें आएं ताकि मुख्यमंत्री पद की दावेदारी उनकी रहे, अमुक गुट चाहता है कि भले ही कुछ भी हो जाए क्योंकि हमारी तो बात बन नहीं रही। इन बातों को लेकर के भी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के भीतर अपने अंदर भी कहीं ना कहीं विश्वास की कमी बनी थी और कार्यकर्ताओं के अंदर विश्वास की कमी, कार्यकर्ताओं के अंदर आत्मबल की कमी हो जाना, संगठन का ना होना और नेताओं का अति विश्वास और गुटबाजी, ये तमाम कांग्रेस की हार के बड़े कारण बने। हालांकि अब कांग्रेस आलाकमान मंथन कर रहा है और मंथन के बाद ये रिपोर्ट भी सामने आएंगी कि कहां क्या कमी रह गई थी। कांग्रेस के आलाकमान शायद आला, आज की तो उनकी बैठक बिना किसी निष्कर्ष के समाप्त हो गई, लेकिन अगर जब आत्ममंथन का और चिंतन का दौर होगा तो बातें सभी सामने आएंगी।
आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कि कांग्रेस के नेताओं का अति आत्मविश्वास, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बीच विश्वास और सामंजस्य की कमी और कांग्रेस नेताओं की गुटबाजी हरियाणा में कांग्रेस को ले बैठी? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।